नमस्कार दोस्तों, आप सभी का the victory स्वागत है सभी को मेरा जय हिंद, सभी को मेरा राम राम। भाई कैसे हो आप सभी, तैयारी कैसे चल रही है एसएससी जीडी की? तो एसएससी जीडी की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो आपको ये बात जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि होता क्या है कि समय के साथ कुछ चीज़ें बदलती हैं और इस समय बदलाव हो रहा है एसएससी में। तो एसएससी की एग्जामिनेशन में एक बदलाव होने की प्रस्तावना रखी गई है और बदलाव होगा भी, वो डेफिनेटली होगा बदलाव, आपके एग्जाम में भी देखने को वो मिलेगा। तो क्या बदलाव है, उसका इम्पैक्ट आपके एग्जाम में क्या पड़ेगा, आप कैसे उसको हैंडल करो, कैसे उसको रिकवर करो और क्या पढ़ाई के ढंग को, क्या अपने कंटेंट को चेंज करने की जरूरत पड़ेगी, एवरीथिंग मैं आप सभी को बताने वाला हूँ इस वीडियो में। वीडियो चल वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, टेलीग्राम से जुड़ जाएं और व्हाट्सएप चैनल से जुड़ना ना भूलें। कमेंट बॉक्स में मैंने पिन कर दिया व्हाट्सएप चैनल का लिंक, ठीक है, वहां जुड़ जाइए। चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए मेरे भाई, आप सभी को एक बात और बता देता हूँ, रात को 9 बजे एसएससी जीडी की स्पेशल मैथ की क्लास चलती है और वो भी चलेगी किस आधार पे, अब एक नए पैटर्न के आधार पे चलेगी आप सभी की, ठीक है। एसएससी की वेबसाइट पर अगर आप देखेंगे तो रात को 9 बजे आना भूलना मत। तो एसएससी की वेबसाइट पे देखेंगे तो यहाँ पर 30 सितंबर के नोटिस आ रखा है, उस समय ही आ रखा था, मगर मैं थोड़ा सा इस पर रिसर्च कर रहा था ताकि और भी अच्छे से चीजें पता चल सके, केवल नोटिस नोटिस दिखाने का क्या मतलब रह जाएगा। तो अगर आप नोटिस पे ऐसे क्लिक करेंगे तो नोटिस आप सभी का डाउनलोड होगा। उसके बाद एक नोटिस आप सभी के ओपन होकर आएगा, जैसे ये ओपन हो रहा है। होने के बाद इस नोटिस को अगर आप पढ़ने जाएंगे तो आपको कुछ ज्यादा चीजें समझ में आएंगी नहीं शायद, मुझे लग रहा है, ठीक है। मगर फिर भी मैं आप सभी को इसका ओवरऑल रिव्यू दे देता हूँ, एक ब्रीफ, एक कंसाइज रिपोर्ट देता हूँ आप सभी को, ठीक है। देखिए इस रिपोर्ट में है क्या, ये रिपोर्ट एक तरह की, एक तरह का जो नोटिस है पूरा पूरा एक तरह का टेंडर है, जो टीसीएस पहले पेपर कराती थी, टीसीएस क्वेश्चंस को सेट करती थी, क्वेश्चंस के जो आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस आते थे उसको सेट करती थी। मगर अब ये जो टेंडर है वो टीसीएस का जो भी था टेंडर वो क्लोज हो चुका, टीसीएस से करा लिया जितने कराना था, जितने साल का, अब उसको एजेंसी चेंज करनी पड़ेगी। तो एसएससी ने एजेंसी चेंज कर रहे हैं यहाँ पर। अब कौन सी एजेंसी आती है, कैसी एजेंसी आती है, आप सभी को पता है इंडिया में ज़्यादा एजेंसियां हैं भी नहीं ऐसी कि टीसीएस हो गया, एनटीए हो गया, यही सारी सब जो एजेंसियां हैं जो एग्जामिनेशन, बड़े बड़े एग्जामिनेशन कंडक्ट कराती हैं और भारी मात्रा में बल्क में एग्जामिनेशन कंडक्ट कराती हैं। तो अब एक नई एजेंसी इंट्रोड्यूस होके आएगी, अब वो क्या नए नाम के साथ आती है, नए कंटेंट के साथ आती है, क्या आती है, मगर मैं आप सभी को बताता हूं कि कभी भी अगर एजेंसी चेंज होती आई है एसएससी एग्जामिनेशन में, चाहे आप बहुत पीछे चले जाओ, 2012 से मैं बोलूँगा, 2012 से जब से ऑनलाइन एग्जामिनेशन होना स्टार्ट होते होते होने स्टार्ट हुआ, पैटर्न चेंज हुए, कभी 100 क्वेश्चन, कभी 200 क्वेश्चन, तो जिस तरह से पैटर्न चेंज होता रहा वैसे क्वेश्चंस की क्वालिटी और क्वेश्चन का कंटेंट चेंज होता रहा। यानी कि अभी आप देखोगे तो क्वेश्चंस की क्वांटिटी जो क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा सिंपल रखी गई, अर्थमेटिक के बहुत ज़्यादा पोर्शन को रखा गया, जहां पर आपके परसेंटेज वगैरह को रखा गया, उतने ज़्यादा ग्राफ से क्वेश्चन नहीं आते। मगर एक टाइम था जब एसएससी ग्राफ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछी थी, पाई चार्ट से बहुत अच्छे क्वेश्चन पूछती थी। अब वो चीज़ नहीं रह गई। अब ज़्यादातर फोकस कहाँ पर रह गया, परसेंटेज से फोकस रह गया, प्रॉफिट एंड लॉस से फोकस रह गया, नंबर सिस्टम के उतने क्वेश्चंस नहीं आते। मगर एक टाइम था एसएससी में नंबर सिस्टम में बहुत सारे क्वेश्चन आते थे, बोल बिना नंबर सिस्टम के आप एग्जाम में जा ही नहीं सकते।
मगर अब उसका वेटेज कम होने लगा। एक टाइम पे मेंसुरेशन काफी ज्यादा आती थी, एक टाइम पे ज्योमेट्री काफी ज्यादा पूछी जाती थी। तो हर एक तरह से देखा जाए तो फ्लो चेंज होता, जैसे जैसे एजेंसियां चेंज होती रही वैसे वैसे क्वेश्चन का फ्लो चेंज होता रहा। तो आपका इंपैक्ट इसका पड़ेगा, इसका इंपैक्ट पड़ेगा क्वेश्चंस की क्वालिटी पे, या क्वेश्चन इजी बन सकते हैं, बहुत इजी बन सकते हैं, क्योंकि जब पहली एजेंसी कोई इंट्रोड्यूस होती है तो वो अपने आप को ये साबित करने की कोशिश करती है कि हाँ वो अच्छी है, वो एग्जाम सही से करा रही है, किसी को कोई तकलीफ नहीं होती है। कोई भी अगर बदलाव करोगे तो कोशिश करोगे कि कोई आपसे नाराज ना हो, सब खुश रहे, स्टूडेंट से लेकर आयोग तक हर कोई खुश रहे कि हाँ यार पेपर सही आया तो कोई दिक्कत नहीं थी, सही था। तो ये कोशिश तो मुझे लगती है कि अगर पेपर बनेगा तो बिल्कुल इजी बन जाएगा, सिंपल बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। मगर एक पॉसिबिलिटी और निकल के आती है कि हो सकता है कि पेपर जो अभी तक आप देखते आ रहे हो कुछ आपको नया देखने को मिल जाए। नया क्या सरप्राइज आपको देखने को मिले कि यार ये तो सब कुछ बदल गया, क्वेश्चन की क्वालिटी बदल गई, कंटेंट बदल गया, अब तो यहाँ से क्वेश्चन ही नहीं आ रहे, परसेंटेज से पहले पांच पांच क्वेश्चन आ जाते थे, अब है ही नहीं, दो तीन क्वेश्चन है, नंबर सिस्टम से बाहर क्वेश्चन भर दिए, एलसीएम से के क्वेश्चन भर गए हैं, पाई चार्ट आ रहा है, टेबल वाले चार्ट आ रहे हैं, इस तरह के चार्ट्स आ रहे हैं आप सभी के, ग्राफ आ रहा है, मेंसुरेशन के क्वेश्चन आ रहे हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन आप सभी की क्वालिटी चेंज हो सकती है। तो आप सभी को इसलिए इस तरह से तैयारी करने की, चेंज करने की जरूरत है। प्रीवियस ईयर जो लगा रहे थे मैं मैं लगा रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, मगर आप सभी को प्रीवियस ईयर की भी प्रीवियस ईयर जाना चाहिए, यानी कि केवल 21-20 का मत देखो, उससे पहले जो एसएससी जीडी जो होती आई है, जो टीसीएस से पहले भी जो एसएससी जीडी के एग्जामिनेशन होते थे, उन पेपर्स को भी लगाने की जरूरत है। और वही सीरीज मैं आप सभी के लिए रात को 9 बजे लेके आ रहा हूं। तो रात को 9 बजे आप एसएससी जीडी के लिए हमसे जुड़िए। रात को 9 बजे मैथ की क्लास होगी, बिल्कुल एग्जाम पैटर्न के ओरिएंटेड होगी, कोई भी इधर से उधर क्वेश्चन नहीं जाएगा। सेम डिट्टो क्वेश्चन कराने की कोशिश करूंगा जो आपके एग्जामिनेशन में हो, क्योंकि हमें एक्सपीरियंस है आप सभी को कि एग्जामिनेशन में मैं जुड़ा हुआ हूं 2016 से और आज 2023 चल रहा है, 7 साल का एक्सपीरियंस है। एग्जाम को मैं देखता आया हूं कि कहां से क्वेश्चन कैसे बदलते हैं, तो वो एक्सपीरियंस आपके साथ में साझा करूंगा मैं। तो वही एक्सपीरियंस को लेके मैं आप सभी के साथ आऊंगा रात को 9 बजे, ताकि हम जो इस वाले जो एक आने वाला है, एक दौर आने वाला है, इस दौर को हम अच्छे से गुजर सकें। क्योंकि यहाँ पर अब तैयारी का माइंडसेट चेंज करने की जरूरत है। वही घिसे पिटे क्वेश्चन, वही वाले क्वेश्चन नहीं करने की जरूरत है, अब थोड़ा सा अपने आप को चेंज करने की जरूरत है। बहुत बहुत चेंज करने की जरूरत नहीं है। हमेशा चीजें क्या होती हैं, इतिहास आज, आज का दिन है, आज कल के लिए इतिहास बन जाएगा और आने वाला फ्यूचर है, फ्यूचर कभी इतिहास बन जाएगा। तो सेम चीजें सर्किल में चलती रहती है, घूमती रहती है, घूमती रहती है, घूमती रहती है। तो आपको यही करना है। अभी आप 21-22 का छोड़ के मैं बोलता हूँ कि उससे पहले का प्रीवियस ईयर लगाओ और वही सेट मैं आप सभी के साझा करूंगा, वही प्रैक्टिस कराऊंगा आप सभी को। तो प्रैक्टिस सेशन के लिए आप रात को 9 बजे आना, धाकड़ क्वेश्चन होंगे, बढ़िया क्वेश्चन होंगे और अच्छी ट्रिक के साथ। ऐसा भी नहीं है कि केवल लॉन्ग मेथड, समझाने के साथ साथ उसके छोटे से छोटे कॉन्सेप्ट को, ताकि हम उस क्वेश्चन को एग्जाम में देखते ही हल कर ले, हमें ज्यादा सोचने का फर्क ना पड़े, यार सोचने में टाइम जा रहा है, समय बचाने के चलेंगे, ठीक है।
इसके अलावा कोई एग्जाम में पैटर्न में तो चेंज होने की दिक्कत नहीं है कि एग्जाम का पैटर्न चेंज हो गया, क्वेश्चन की क्वालिटी चेंज, ऐसा नहीं है। बस चेंज होने का क्या है कि मेरे भाई, या फिर आप तो जो सीटी आने वाला था वो हो सकता है ऐसा कुछ, या फिर आप सभी के क्वेश्चन की क्वालिटी चेंज हो जाए। मगर जिस जो भी होगा, मगर आपको अपने पढ़ाई के तरीके को चेंज करने की जरूरत पड़ेगी, वो भी अभी से, ठीक है। बाकी यही अपडेट है। मैं कहूँगा कि अगर आपको श्योर सिलेक्शन चाहिए तो मेरी बातों को मान के आप अपनी तैयारी को और बेहतर करो। केवल 21 बाईस या 21 20 वाले क्वेश्चन को ना देख के आप कहीं और पुराने क्वेश्चंस को भी देखो, और इससे पहले एसएससी कैसे क्वेश्चन कराती थी एसएससी के, आप उसको जरूर ध्यान में देना, ठीक है। बाकी मैं आपके साथ तो हूँ ही, लगा ही रहूंगा। रात, रात को 9 बजे मैं आपसे मिलते हैं, तो रात को 9 बजे आना मत भूलना मेरे भाई, ठीक है। चलिए अभी के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.